तो दोस्तों, क्या आपको भी Facebook account login करने में प्रॉब्लम आ रही है? क्या आपको भी invalid user name, wrong credential या फिर इनकरेक्ट पासवर्ड जैसे प्रॉब्लम आ रहे हैं? या फिर हो सकता है आपको ओल्डर पासवर्ड का प्रॉब्लम आ रहा होगा या फिर सीजन एक्सपायर का प्रॉब्लम आ रहा होगा। तो आपको Facebook account login करने में किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम आ रहा है, आपका अकाउंट login नहीं हो रहा है, तो कैसे आप लॉगिन करेंगे ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। और इस वीडियो को देखने के बाद आपका अकाउंट 100% login हो जाएगा। आपका कोई सा भी अकाउंट हो, चाहे कितना भी पुराना हो या फिर आप उसका पासवर्ड भूल गए हो या यूज़र नेम याद ना हो, तो भी आप उसको बहुत ही आसानी से लॉगिन कर पाएंगे। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने फ़ोन में फेसबुक ऐप को ओपन कर लेना है। फेसबुक में आने के बाद अगर यहाँ पर आपका कोई अकाउंट लॉगिन है तो उसको लॉग आउट कर लीजिएगा। फिर आपके सामने इस प्रकार का पेज आ जाएगा। अब आप जिस अकाउंट को लॉगिन करना चाहते हैं, सबसे पहले आप ध्यान रखिए उसका यहाँ पर मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी डालना है, फिर उस अकाउंट का पासवर्ड डालना है। अब दोनों में से अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन गलत होगी तो आपका अकाउंट login नहीं होगा। अगर आप मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी गलत डाल देते हैं और पासवर्ड सही डालते हैं तो भी आपका अकाउंट login नहीं होगा, और अगर मोबाइल नंबर ईमेल आईडी सही डालते हैं और पासवर्ड गलत डालते हैं तो भी login नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, दोनों चीज़ें सही सही डालनी है। अगर मान लीजिए आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपने सही डाला है लेकिन आपको पासवर्ड याद नहीं है, पासवर्ड सही नहीं है, तो उसके लिए क्या करना है, अपने अकाउंट के पासवर्ड को रीसेट करना होगा। तो इसके लिए क्या करना है, जब आप इस पेज पर आएंगे तो यहाँ नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा फॉरगेट पासवर्ड। आपको यहाँ पर कुछ नहीं डालना है, बस आपको यहाँ फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार का पेज आ जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है फाइंड your account. तो आप जिस अकाउंट को लॉगिन करने की कोशिश कर रहे हैं उस अकाउंट का आपको मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी डाल देना है। आपने उस अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर लिंक किया था या ईमेल आईडी डाला था वो यहाँ पर डाल दीजिए। अगर मोबाइल नंबर लिंक नहीं रहेगा तो आप यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे तो आपका अकाउंट नहीं आएगा। तो अगर आपने मोबाइल नंबर लिंक नहीं किया था तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सर्च बाय ईमेल इंस्टेड, इस पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ईमेल का, अब इस पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर आप अपने उस अकाउंट का ईमेल आईडी डाल दीजिए जिस ईमेल से आपने वो अकाउंट बनाया था। अगर आपको नहीं याद है कि मैंने किस ईमेल से वो अकाउंट बनाया था तो आपको क्या करना है, आपके पास जितना भी ईमेल आईडी है या जितना भी फ़ोन नंबर है सबको यहाँ पर बारी बारी से डालकर ट्राई करते रहना है, जैसे मैं अभी आपको दिखाऊंगा। उसके बाद आपका अकाउंट किसी न किसी ईमेल से ज़रूर मैच कर जाएगा। तो यहाँ पर चलिए मैं ईमेल आईडी डाल देता हूँ। तो ईमेल आईडी डाल दिया मैंने। अब यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप ईमेल आईडी डालकर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो अगर उस ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर से आपका अकाउंट बना होगा तो वो यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको नीचे दो ऑप्शन मिलेगा, कंटिन्यू का या लॉगिन लिखा होगा। फिर यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ट्राई अनदर वे। अगर यहाँ कंटिन्यू या लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपका अकाउंट login नहीं होता है तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है ट्राई अनदर वे। तो यहाँ ट्राई अनदर वे पर हम क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे OTP receive करने का।
तो यहाँ पर ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए यहाँ पर मैं ये वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ, get code via Facebook notification. आप ये भी कर सकते हैं अगर ये ऑप्शन आ रहा है तो। इसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन के जरिए एक OTP आ जाएगा। तो फिलहाल अभी ये वाला फ़ोन मेरे पास नहीं है जो यहाँ पर दिखा रहा है। तो चलिए यहाँ पर मैं ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लेता हूँ। ईमेल आईडी सेलेक्ट करने के बाद यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है और जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके ईमेल आईडी पर एक OTP आ जाएगा। तो मेरा OTP आ चुका है मेरे लैपटॉप में और यहाँ पर मैं वो OTP enter कर देता हूँ, 578691। OTP डालने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। OTP नहीं आया तो सेंड कोड अगेन पर क्लिक कर दीजिए। अब जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर एक पेज आ जाएगा रीसेट पासवर्ड। तो यहाँ पर आप अपना पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं, लेकिन मेरे में इस प्रकार से ऑप्शन आ रहा है सेव your login information. और जैसे यहाँ मैं सेव पर क्लिक करूँगा तो मेरा अकाउंट लॉगिन हो जाएगा बिना किसी पासवर्ड के। ओके, क्योंकि जो ईमेल आईडी मैंने यहाँ पर डाला था वो ईमेल आईडी मेरे मोबाइल में बहुत दिनों से लॉगिन है और फेसबुक जान लेता है कि आपका ही ये मोबाइल है जिसमें आप अपना अकाउंट लॉगिन कर रहे हैं, क्योंकि फेसबुक के पास सारा डेटा होता है तो वो पहचानता है कि आपका मोबाइल कौन सा है, कौन आपका डिवाइस है, आप किस में लॉगिन कर रहे हैं। तो कई बार वो बिना पासवर्ड के ही लॉगिन कर देता है। और अगर आप किसी नए डिवाइस में लॉगिन करने की कोशिश करेंगे तो वहाँ पर पहले आपसे बोलेगा रीसेट your password, और पासवर्ड रीसेट करने के बाद आपका अकाउंट लॉगिन होगा। और यहाँ पर इसने मुझे बिना पासवर्ड रीसेट किए हुए लॉगिन कर दिया, क्योंकि हमेशा से मैं इसी मोबाइल में फेसबुक यूज़ करता हूँ। ओके, अब चाहूँ तो मैं अपने सेटिंग में जाकर पासवर्ड को रीसेट भी कर सकता हूँ। तो इस प्रकार से अगर आपका Facebook account login नहीं हो रहा है तो आप उसको लॉगिन कर सकते हैं। इसके अलावा कोई और तरीका नहीं है। अगर आप अपने फेसबुक अकाउंट को लॉगिन करना चाहते हैं, वो लॉगिन नहीं हो रहा है, तो आपको अपने फेसबुक के पासवर्ड को रीसेट करना ही होगा। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि अगर फेसबुक आईडी लॉगिन नहीं हो रहा है तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।